सूबे के मुख्यां शुरासी चवान तीन दीनों से ग्वालियर चंबल के दोरे पर हैं इस दोरान उन्होंने उप्चनाव वादी सीटों पर करोड़ों रूपए के विकासकारियों का भूमी पूजन लोकारपन तो कर ही रहे हैं साथ ही पूरू की कौंग्रे सरकार को जमकर निशाने पर भी ले रहे हैं कल शुरासी चवान ने ग्वालियर की पूर विदान सबा सीट में 125 करोड़ उपए के विकासकारियों का लोकारपन और भूमी पूजन किया बख्यमत्री शुरासी आज भी ग्वालियर चंबल सबाग के दोरे पर रहेंगे वे दोफर साड़े 12 बजे दतिया से भांडेर पहुचेंगे और वहां विकासकारियों का लोकारपन और भूमी पूजन सबारों में शामिल होंगे इसके बाद सीम तीन बजे गोहद में विकासकारियों के साउगात देंगे इदर सिंधिया ने कहा कि मुझे कुर्सी का कोई मोह नहीं है, मुझे लोगों को दिलों में जगा चाहिए, उन्होंने भरुसा जदा कि शिवराज कोई वादा करेंगे, तो करके दिखाएंगे. और यहां अपना तुछी छोड़ेंगे। और सम्मानी सिंधिया जी को, मैं आज हिर्दे से आपका भीनेदर करता हूं, स्वागत करता हूं, आपने सेर की खाल में छिते भेडियों को पहजान दिया। अजब आपने देखा, इनको जन्ता की चिता नहीं है, इनको निकास की चिता नहीं है, इनको ग्वाजर की चिता नहीं है, इनको गरिवों की चिता नहीं है, किसांदा पायूं की चिता नहीं है.